Rajkummar Rao और triptii dimri starring film Vicky और विद्या का वो वाला वीडियो का अभी हाल ही में ट्रेलर आया था और ट्रेलर के बाद इसने लोगों को काफी एक्साइटेड कर दिया था। लेकिन अब इस फिल्म पे एक लीगल नोटिस जारी हुआ है ऑन plagiarism कि ये फिल्म चुराई हुई है और ये इल्जाम लगाया है गुलबानो और संजय तिवारी ने। गुलबानो का कहना ये है कि ये फिल्म का आइडिया उनका था, 2015 में ये आइडिया उन्होंने रजिस्टर किया था। ये फिल्म संजय तिवारी प्रोड्यूस करने वाले थे, लेकिन due to some, uh, financial issues ये फिल्म अभी तक उनकी तरफ से नहीं बन पाई और यही लीगल नोटिस टी सीरीज को, भूषण कुमार को और विकी और विद्या की वो वाली वीडियो के क्रू को जा चुका है। डायरेक्टर पर भी ये लीगल नोटिस जारी हुआ है और इस फिल्म को अभी रोकने की बात आगे सामने आ रही है क्योंकि ये फिल्म का जो plagiarism की बात है वो बहुत ज़्यादा सीरियस है और उन लोगों का ये कहना है, स्पेसिफिकली गुलबानो और संजय तिवारी का ये कहना है कि उनकी फिल्म चुराई हुई है और ये एक्टर्स, बहुत सारे बड़े एक्टर्स, बड़े डायरेक्टर्स ये हरकतें करते हैं कि वो चोरी कर लेते हैं कंटेंट और अपना कंटेंट बना के बेच देते हैं। अब देखना ये है कि क्या सच में ये फिल्म रजिस्टर्ड थी 2015 में बाय गुलबानो, क्योंकि अगर ये रजिस्टर्ड थी तो ये फिल्म पर बंद होने के, बैन होने के भी, अ, जो है चांसेस नजर आ रहे हैं, क्योंकि ये बहुत सीरियस इशू है plagiarism का जो लोग सपोर्ट नहीं करते हैं और सोशल मीडिया पर भी लोग सामने आ रहे हैं ये बोल के कि बॉलीवुड में ऐसा ही होता है, बड़े सेलिब्रिटीज़, बड़े डायरेक्टर्स अपना, अ, क्रेडिट, लोगों का क्रेडिट खा जाते हैं, अपनी फिल्म बनाते हैं। ऐसा ही जुग जुग जियो फिल्म में हुआ था जब उनके सॉन्ग पर plagiarism की बात चली थी। अब देखना ये है क्या सच में ऐसा कुछ हुआ है और क्या एक्शन लेगी विक्की और विद्या की वो वाली कास्ट, अ, और पूरा क्रू, क्या सामने आएगा, उनकी तरफ से क्या स्टेटमेंट जारी होगा। अभी तक किसी ने भी, पूरी फिल्म के किसी भी एक्टर ने या डायरेक्टर ने या प्रोड्यूसर ने कोई स्टेटमेंट जारी नहीं किया है, लेकिन ये बहुत ही सीरियस मामला है और इस पर अभी रोक लगा दी गई है। अब देखना ये है कि क्या ये फिल्म रिलीज हो पाती है, क्या कोई सेटलमेंट बीच में होता है या ये बात जो है वो कितनी आगे जाती है, कुछ होगा कि नहीं होगा, इसके बहुत सवाल सोशल मीडिया पर सामने आ रहे हैं और लोग ज़्यादातर तृप्ति डिमरी और राजकुमार राव और उनके डायरेक्टर को क्वेश्चन कर रहे हैं। अब क्या होता है ये तो आगे ही पता चलेगा। आपके क्या थॉट्स हैं इसको लेकर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Plagiarism के बारे में आपके क्या थॉट्स हैं और जो ये बड़े एक्टर्स ऐसा करते हैं, जो सोशल मीडिया पर एक नॉर्म स्टार्ट हो गया है कि फिर से बड़े एक्टर्स और बड़े डायरेक्टर्स लोगों का क्रेडिट खा रहे हैं, उस पर आपके क्या थॉट्स हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और ऐसी ही एंटरटेनमेंट से भरी खबरों के लिए देखते रहिए India News Entertainment.